नमस्ते बच्चों, आज हम आपको बेईमान दुकानदार की कहानी सुना रहे हैं। आइए सुनते हैं कहानी। गांव में एक किसान रहता था जो दूध से दही और मक्खन बनाकर बेचने का काम करता था। एक दिन बीवी ने उसे मक्खन तैयार करके दिया। वो उसे बेचने के लिए अपने गांव से शहर की तरफ रवाना हुआ। वो मक्खन गोल पेढ़े की शक्ल में बना हुआ था और हर पेढ़े का वजन एक किलो था। शहर में किसान ने उस मक्खन को हमेशा की तरह एक दुकानदार को बेच दिया और दुकानदार से चायपत्ती, चीनी, तेल और साबुन वगैरह खरीदकर वापस अपने गांव को रवाना हो गया। किसान के जाने के बाद दुकानदार ने मक्खन को फ्रिज में रखना शुरू किया। उसे ख्याल आया कि क्यों ना एक पेढ़े का वजन किया जाए। वजन करने पर पेढ़ा सिर्फ 900 ग्राम का निकला। हैरत और निराशा से उसने सारे पेढ़े तोल डाले, मगर किसान के लाए हुए सभी पेढ़े 900 900 ग्राम के ही निकले। अगले हफ्ते फिर किसान हमेशा की तरह मक्खन लेकर जैसे ही दुकानदार की दहलीज पर चढ़ा, दुकानदार ने किसान से चिल्लाते हुए कहा, दफा हो जा, किसी बेईमान और धोखेबाज से कारोबार करना, पर मुझसे नहीं। 900 ग्राम मक्खन को पूरा एक किलो कहकर बेचने वाले शख्स की मैं शक्ल भी देखना गवारा नहीं करता। किसान ने बड़ी ही विनम्रता से दुकानदार से कहा, मेरे भाई, हम तो गरीब और बेचारे लोग हैं। हमारी माल तोलने के लिए बाट खरीदने की हैसियत कहा। आपसे जो एक किलो चीनी लेकर जाता हूँ, उसी को तराजू के एक पल्ले में रखकर दूसरे पल्ले में उतने ही वजन का मक्खन तोलकर ले आता हूँ। यह सुनकर दुकानदार बहुत शर्मिंदा हुआ। कहानी की सीख, जो हम दूसरों को देंगे वही लौट कर आएगा, चाहे वो इज्जत, सम्मान हो या फिर धोखा। ऐसी ही मजेदार कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।